आधरणिय दिदिवाईनी तथात आजवाई अरू निर्दारित समय बंदा डेड़ वर्ष अगया बै ताजा जनादेश का निम्ती जनता समक छे जानु परने अवस्ता शिर्जना होला वन्ने अनुमान आमे कर्षे लाइपन थेड़ 2004 साल मंग्षिर मा संपन्न आम निर्वाचन को जनादेश राजनिती की स्थाइप्तो को पक्षिमा ठ्यू तर जनादेश र जनवावना विपरित राश्प्रिय राजनिती लाई अंत्य हिन एवं अर्थ हिन विवादमा अल जायर गतिरोद शिर्जनागरिये पचि समसद लाई अर्थ हिन तुलेईए पचि र जननिर्वाचित सरकार लाई अर्शयोग विरोद र गेराबंधी मा पुर्याईए पचि मेरा साम सार्वम जनताशमक्षे जानुको पिकल्प राएन तेसेले जनताशमक्षे प्रश्टुथ हने निसकर्ष अनुरूप हीजो 2017 साल पुष्पांच गति प्रतिनी सवाग को विगटन गरेरा आगामी 68 साल वैशाख मा नया निर्वाचन गर्ने नेड़ाई गरिये को भेवरा मनिवेदन गरना चाहांचु शाथावमा हेर्दा हीजो विकर्षित गटना कुरम अपर्त्याशित र आकाश्मिक जस्तो देखियता पनी यो परिष्टिती लामों समय देखि राष्ट्री राजनिती र मुलत शतारूड नेपाल कम्निश पार्टी का केई नेता हरुका संगत बिक्रित र जना अपेक्ष्य विपरित का गतिविदियरू द्वारा श्र्जनाभाय को हो 2004 शाल अशुश सत्र गति तत्कालिन नेकपा एमाले र नेकपा माववादी केंदर वीच बाम गठवन्दन वनायर निर्वाचन लडने र निर्वाचन लगत्ताई पार्टी ये गता गरने उद्वुश गरिये को दियो यो निर्वाचन मार्फत आम जनताद्वारा इश्पष्ट रूपमा अनुबदन भायको दियो तर निर्वाचन पश्चात राष्ट्रिय राजनेति लाई जना अपेक्षे अनुरुपवा गाड़ी बढ़ना नदिने बिविन्ना विशंगत गतिविदी शुरुए शुरुमा सरकार गठन मां बिलंब गराउने र जना देश बिपरित अन्तेहिं बार्गिनिंग र दबाम मां राष्ट्रिय राजनेति लाई अल जाउने तेति वेलाका गतिविदी अरु तपयारुकु सम्झाना मां ताजईशन बढ़ने ठान्दाशु बादा अरु पंचाउं दई सरकार गठन बयो र सरकार ले जना अपेक्षे अनुरुक कामगर्न पनी शुरुगर्यों। तेस्वची केई नेता अरुद्वार निरंतर रुपमा अस्थिर्ता का संदेश र प्रयास जारी रहे। शरकार गठन को एक वर्ष नपुग दई कुने नेताले मुलुक बाईर गएर अस्थिर्ता को संदेश चर्न बयो बने कुने नेताले प्रदान मंत्री मुलुक मा नवयको मौका पारेर। देश डूबना लागे बचाउन का लागी माजी गवार नव थालन बयो। शरकार संविधान को कार्यनवन का लागी नया कानून निर्माण संधीता को कार्यनवन रभ मुलुको शामाजीक आर्थिकरुपांत्रण मा केंद्रित तिए। तर कटिपए साथियरुका आखा निरंत पद पर्तिष्ठा र पद शोपानमा मात्री केंद्रित भाई आपनो कानमा आय कोई दियासिक अभिबारा पूरा गरने गरी निति निर्माण, राज्जी संचालन र जन परी चालनमा केंद्रित होनु परने नेक बालाई क्याई नेता आरूले आपना असंतुष्टिक उन्ठा र आपमा केंद्रित शोच अरुको बंदग बनावने र निश्प्रभादिक तुरेवने प्रयास गरनुगा दिदिवाईने था दाजवाई अरू शमाश्या समाधान का लागी दुई अद्देश्च अरुका बीज मां कारे विवाजन गरे र एक जाना सरकार र और कोले पार्टी संचालनमा केंद्रित होने निणाय भय पचिए समाश्या समाधान होने अप्यक्ष्या गरिये गरिये मैले श्वय अनुरुका अफलाई पूर्ण रूप मा सरकार मा केंद्रित करे एस बीज मा पार्टी काम कथी अर्गाडी बढ़े एकी करण का बागी काम कथी पुरावाई मादी वेशन को तैयारी कथी अर्गाडी बढ रजनतालाई समस्या परेको बेला विशाल पार्टी पंक्ति लाई कती परिचालन गरिये एस मा मैले केई बने रणुपर लादस्त लागते तथेरू आफे बोल्चा तर सरकार लाई बने रामरो संग चलनत दीए पार्टी गोष्णा पत्र को मर्मर सम्रित नेपल सुखी न पालिको अव्यान लाई आकनो सक्ने गरिये योग्यता स्यम्ता का आधार्मा मंत्री परिचत पुन्नुर गठन गर्न खुजयो अने आफनोर पराई का कित्ता काट गरेर तुंगमा पूग्णा दीए महत्त पुर्ण संबैधानिक अंगावरुमा रिक्तता शिर्जनावन थालियो पूर्ती गर्ना पाईये पछाड़ी परिकार सामाजिक समधाय को हेत्का लागी बिविन्न संबैधानिक आयो घरुको बेवस्ता छो तर साड़े दोई वर्ष सम्मपने तिहान युक्ति हुन सरकार ले दूर्गामी महत्तो का काम गरेगो छा पर्चिकुलता का बीश्मपनी मुलुकले महत्तो पुर्ण उपलब्दी हासिल गरेगो छा युगान्तकारी काम सुरु भयकाशन तर विपक्षी दल हरुलाई पनी उचिनेर के नेतारू सरकार को अनंत बिरोद्र नकारात् सरकार ले प्रस्तुत गरेका कथिपए प्रस्ताब माथी शार्वगों सम्क्षद लाई छलफल पनी गरना नदीक अन जवर्जस्ती रोक्यरे राखियो बीगत केई महिना यता सरकार कस्तो कचिनाई वीच्च काम गरना बाद्दे भयोरा कस्तो गेरावन्दी कोशिकार वयो वन्ने बारे मैं आहरू औन भग्य उन्यून्य पन्ने मठान्द छुू। मयिले राज्य प्रणाली मापनी रपाठी सम्रछना मापनी नेत्रत्तो अस्तांत्रण को यहोटा बयदानिक प्रणाली बश्यालने प्रयास करे। प्रधानमंत्री चायन ताजा जनादेश का आधार्मा बन्ने समसदली गरोश र पाठी नेत्रुक्तो को चायन मा आदिवेशन बटो होश बन्ने बिदी इस्ताबित गर्ना होजे। शंगिय लोक तांत्री गर्न तंत्र का निम्ती अग्वाई गरेको पईरो पुस्ताली समरक्षेक्र उत्प्रेयरक्को सम्मांजनक बमिकामार ओस र मुलुको नेत्रुतो सामाजिक आर्तिकरु पांत्रण र सम्रिद्धिको मिशन पुरागर्न सच्छें र सक्रिय नया पुस्तामा अस्तांत्रण ओस बन्ने मार्गचेत्र प्रस्थूत गरे। एशय मान्यता का आधार मां पांच वर्ष को शरकार को नेत्रत पशी शुय के नेत्रत लाई जिम्मेवारी अस्तांतरण गरने रव माधिवेशन द्वारा पाठी को कारीकारी जिम्मेवारी बाट अफकास लिने घोष्णा समयत गरे बुल्लुको जटिल अबस्तामा नियमित माधिवेशन होना नसकने होगने पनी विशेश माधिवेशन गरे रव अध्रिक्षेपद अस्तांतरण गरना इच्छा गरे रयोजना पनी प्रस्तुत गरे तर माधिवेशन का लागी साथे और लेडे चार मैन आपनी कुर्ण उल्टे मेरो रादनेतिक चरित्र अत्यागर्ने गरी अत्यान्त लांशित्र अभमानित गर्दै आरूप पत्र पेश गर्णुगाई तेसलाई पार्टी को लोग और कारेले को दुर्पय गर दे राष्टव्यापी रूपमा वित्रन गरनुगायर बस्टुत पार्टी विवाजन को अपर्तेक्षे गोष्णा गरनुगायर और का तिरा वित्र वित्रे पर्दान मंत्री विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव को तयार इलाई अगारी बढ़ाउनुगा पार्टी अद्यक्षे एवं सम्सदिय दल का नेतालाई थाई नदी सम्सद अदिवेशन बुलाउन अस्ताक्षर संकलन गरेर साथियोडले सम्मिधान विपरित पार्टी पर्णाली रपद्धती माथी एश्वगिने गंबिर आगात प्रयाउनुगा एश्वचिने पार्टी वित्रको अबस्ता निकी गंबिर रसंकट पुर्णा बन्न पोग अस्ती पुष्चार्गाते मात्रिप्मनी माइले पुष्वकमल दाल जीला जीको निवास महीं गायरा उक्ता विग्राकारी आरोपत्र फिरताली ना पार्टी मां सोहजर स्वस्त वातवरन शिर्जना गरना र विशेस माधिवेशन आयजाना गरेरा नेत्र तो अस्तांतरन पतक पतक आगरा गरें पार्टी एकिकरन को शंकरमन खालीन प्रयोजन का लागी मननएं द्वारा गठन वयकार माधिवेशन संपन्न गरने मुख्य दायत्तो वयका पार्टी का नित्रुद्दाई कमिटी अर लाई पार्टी विधान र एकिकरन को भावना भीपरित पार्टान को अवस्थाती र नदा करना र कर्तब्य को लिक बट बाहर नजान बारं बार आगरा गरें तरेश प्रयास लाई मेरो कमजोरी ठानि क्या भयको चैना क्या गरीने चैना बनने कुरामा अलमले आंताई प्रदान मंत्र विरुद्द अवश्वास प्रस्ताप को त परने जायज कारण किया थियुरा शरकार लेश बीज मा राष्टियत अलाई शुद्री लगरने संदर माई टियासी कामरू करें नेपाल को अस्तबिक भुबाग समेठे को नयान अफ्चा प्रकासन गरिये कुछा तद नुरुप सर्वसंबति का अधार्मा समिधान अंतराष्ट वारत संग भारता को तैयारी वही राये कुछा चीन संग पार्मानी आता प्रुटकल मा अस्ताक्षर वाये कुछा नेपाल को अंतराष्टिय चभी भुमिकारा आकर्शन बडे कुछा यसलाई शुद्रीट गरन सबैले स्वायो गर्णु परने वेलामा सरकार असयोग्र असपल पार्न वैराये का इगदिविदी का पचारी गंबीर स्वाडिंद्र लुकेगो इस पश्ट चाइनरा इगडनाकन हेर्दा मा आजे बंदा चार वर्श अगाडिका परिद्रिश्य अरूलाई समझी राये कुछु नागाबंदी को सास का साथ सामनागर द तेदी वेलाको सर्गारलाई इसे गरी शडेंतर पुल्ण डंगाले अपतस्त गरी गरिये गदिविदी परिष्चिती रस्चमाय संदर्व फरक भाय पनी पात्रहरू उनेयों नंद्यों कि ऐसले आमरा कथिपए नेतारू नेपाललाई अनन्त अस्तिर्ताम फर्शावनी योजनामा स्वाबागी भाय को इस पश्टरूक में देखिनों नरा थुप्रही पर्तिकुलतागा वावजुत नेपालले गएको तीन वर्शमा उडलेख उपलवदी आशिल गरेको कुरा माथी पनी उडलेख भाय चाईगोचा प्राय सवय जशो विकास शुचका गहरूमा नेपालले प्रगतिगरेकोचा कटिपए श्यत्रमा फड़कोने मारेकोचा शांती शुरक्ष्याको इस्तिति लाई शुद्रेट तुलेएकोचा पिर्थक्ता वादी गतिविदी लाई शमाधान गरिएकोचा मुलुकले विकास शुचासन सम्रेदी रा इस्ताइत्ति रा शकरात्म कदम चाली रायको इस्तिति वाट पार्टी खुशी उनु परने वही नरा सबय मिले रा इसलाई थब गतिदी नु परने वही नरा तर कतिवाय नेताहरु वाट इसको उल्टो काम बाई रायकोचा सरकार लाई पांच वर्ष काम गर्न दिने रा उसका काम को परिष्चेन जन्ता वाट निर्वाचन का कुरम मा हुने लोकतांत्री बाटो छोडेर सदैंवरी सर्कार सदैंवरी पधिय वाग मंडाको चक्रवीवमा राजनितिलाई बंदी बनावनी काम बाई लोकतंत्र मा सद्था पक्षेले जन्ता को आदेश उन्षयार काम गर्चा पर्थिपक्षेले नियंतन रसंतुलन को भुमिका खेल्चा ख्याल्च, तर आमिकाया सत्तापक्षे का कतिपाय साथी अरू नाई, पर्तिपक्षे बन्दा बड़ी आक्रामक, अशायोगी रशाडिंत्र पुर्ण गतिवेदी मां स्रम्लग नमने, बिनम्मना पुर्ण अवस्ता शिर्जनावारू, आजगो इस्तिती बिकस्षित उनुम कतिपाय नेताहरू को गतिवेदी को मुख्य जिम्मेवारी रहेगो, तथे लाई, ये काराखनू परताश, ये श्तो काम को नहीं पनी अर्समा लोग तांत्रिक होना सकते, दिदिवेजी तथा जाजवाय अरू, पार्टि लाई, एकता बुद्ध रूप मां पगाडी बड परत्यनी सभाव इगटन रव नया निर्वाचन मेरो रूची वा छनवट को भिशाय थियेन, तर मुख्य लाई, अकर्मन्य अवस्तामा राखी राखनू, उचे दोते नथिव, शम्षत लाई, केई नेताहरू को श्वार्थ को बंदक मनाई राखनू, जनादेश बिपरि निकास दिने परत्यों, जना अनुवदित, नेकपाको इस्तरकार लाई, आफने दल का नेताहरूले काम गरना नदिनेर, दल वित्रको कचिंगले परतिन्देश बालाई पने शिकार बनावने अवस्ता अंते गरने परत्यों, एसे प्रिष्टवी मा मा नया जनादेश का ल कम्रीडर भुलाई आगराव गरना चाहांचु, निर्वाचन को गोष्णाले, पार्टी एक्तालाई बलियो बनावने अप्यक्षया गरे गुष्णु पार्टी पईलो शक्ति बननुमा, पार्टी एक्ता हुनुमा, रपार्टी ले विशाल जनसमर्थन प्राप्त गर्नुमा, केपी ओली को कुने योगदान चैना, आमी पो निनाय गवं बनने कम्रेड हरुलाई पनी, लोग फ्रिय अतार छेम्ता को मापन गरनेशले अफसर्द प्रदानमंत्री बनन बेग्र प्रतिक्ष्यामा, वा प्रयास्मार्वन वयकानेता हरुलाई, पनी, ताजा जनादेशले बिकल्प दिनीश, पर्तिप्रक्षे दल्लाई पनी, आपना एजेंडा, जन्तावीच लईजान, अफसर्दान बनेश, निर्वाचन लोग तंत्रको वापमा हो, यो सबय बनना उन्नत लोगतांत्रीक अभ्यार्त था बिदीपनी हो, जन्न नरिवाचित सरकार ले काम गर्ना पाउंदाईन बने, उसले पुन्राबेदन गर्ना जाने ठाउं, सार्भम जन्ता शमक्षे नही हो, मैले यही बाटो अबलमन गरेकोशू, पार्ट परदान मंत्री निर्वाचित भायबती हैं, बावमत प्राप्त दल को सर्भसमत नेतालाई काम गर्ना नदीए पछी, बन्द कोठामा अनुचित रशिद्दान तहिन सम्जवतामा अल जियर, जन्न अपेक्षिया मा आस्पुर्याउंग, मैले उपईपत ठानीन, जन्ताला जन्ता को वार्षगारनी अलोग तांत्रिक चरित्र परती मैले सदें लिमती राखते आये खेंजवतालाई नेपाल को सम्मिधान ले, नेपाल को शार्वम सत्ता र राज़्किय सत्ता जन्ता मा निय तरौने वेवस्ता गरेगुषा, राज्ये शंचालन को अंतिम निर्ण लोग तंत्र लाई थप शुद्रिट र परिफक्क बनाऊंचा। आमरो लोग तांत्रिक प्रणारी नया चा तरकम जूर चाईना। मुलुक जन परतिनी बीई न अवस्तामा चाईना। राष्ट्रिय सवा किर्याशील चा। पर्देश सर्कार, पर्देश सवा एवं इस्तानिय सर्कार अरू मुलुक को समिधान र कानुन अनुरूप आपनु तामा राजनितिक नेतृत्र पर्दानगरी रहेकाशा। राष्ट्रपदी न नयाय लगायत का संस्ता हरू राज्यका निजामती एवं सुरक्ष्यांगारू सवे आपनु करताबे निर्वामा द्रेल्चा। साडे चार महिना पची नयाय पर्देश सवा इस्ताबित भई आलने नहीचा। एकाशां सताब्दी को नेत्रुत्त गरन तयार भईर वशे को हमरो युबा पुष्टा लोगतंत्र प्रती प्रती बद्दाच। युँ पुष्टा नहीं लोगतंत्र को सवाई बंदा ठुलो परेदारू। एस परिष्टितिमा मा शंपुल्ण युबा हरूलाई लोगतंत्र को रक्षय का लागी एक जुट वैर दिर्थता पुर्वगा गाडी बढ़न आवान पनी गरना चाहांच। तेसेले निरवाचन मा जानदा शंविदान अफ्ठारूमा पर्चा। लोगतांत्री गणतंत्र संकटमा पर्चा रा मुलुक अस्थिर्था तर्फ दकेली इन्चा वने रा चलाउना खुजियेका परचार या फिजाउना खुजियेका आस्तंकार रा भ्रमवरू निराधार जुट राजनेतिक इस्थिर्थाको प्रत्यावति गारने निणायक तत्तो जनताको अईगमत। तसर्थ कुने पनी कुरामा ना अलमली गना, आम निर्वाचन को तैयारीमा केंदर थुना मर्शवईमा आर्दीक आवान गर्दशू। दन्यवाद।